तो इस वीडियो में मैंने फॉर्स्ट वीक अफ मेका कंप्लीट किया है आपको टाइमिंग का बहुत ज़दे वेडियेशन्स दिखेंगे क्योंकि मैंने सोचा कि कल रात को ही कंप्लीट कर लो फॉर्स्ट वीक अफ मेका लेकिन नहीं हो पाया धाय बच चुका था तो सुबह म मुझे मा को किचन में हल भी करना था वो सिकिम जा रही है मतलब चली गई तो इसलिए नहीं कर पाई और सारा काम आज खत्म करने के बाद मैंने अभी कंप्लीट किया है तो सेकेंड यह हो गया और सेकेंड पॉइंट यह है कि आप लोग को पता है कि हमारे पास एकदम भी ट का सारा फोकस प्रियलिंश में रहेगा आप पी और क्लरड का प्रियलिंश खत्म होते होते आप यह इसाब यह चैपर आप लोग याद करके पढ़ना जो कि मैं कर रही हो हाना और चलिए तो फिर आप लोग कंप्लीट करो आपका जो भी रूट इन बना यहा all the best और बीच में अगर आपको लगे कि नहीं boring लग रहा है नहीं पर सकता यह फिर पर सकती तो आप सब यह सोचना कि अगर यह पर सकते हैं तो मैं भी पर सकती हूँ क्योंकि इसको boring लगता है counter face परने लेकिन यह फिर भी कर रही है क्योंकि इसको पता है करंट अफियस पढ़ने से कितना माक्स इंक्रीज हो सकता है यह हिसाब से आप लोग पढ़ना है न तो चलिए आप लोग स्टार्ट करें थैंकी सो मुच बीच में आप लोग ब्रेक ले लेना All the best Sorry friends मैं आपको बताना भूल गई कि मैंने ये भी स्क्रींशॉट लेके रखा था कि वेस बेंगोल में RRBPO और क्लर का SC कैटेगरी का वेकेंसिस यह है RRBPO का सिफ 26 है और RRB कलर का सिफ 43 है और यह देखके ही मैं और ज्यादा मतलब मोटिवेड़ेड होती हूँ कि इतना ही सिफ वेकेंसिस बहुत ज्यादा महिनत करना है और इस हिसाब से आप लोग भी करें और सेकेंड जो स्क्रींशॉटर जो अरुन सर का है उन्होंने एफ जो mph स करना है और, कोहीं प्रिंचर जो है और, दो सिफ 14 अरुन सर कर दो सिफ 19 अरुन सर करेंवेड़ेड़ीन सेकेंस मतलि करेंश देखक घद है आम कर दो कर दो कर दो कर दो जो करisen झाल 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 झाल